दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे आपसे कि काफ मसल्स में या पैरों की जो पिंडलियाँ होती हैं नीचे, उसके अंदर फटन हो, दर्द हो, तो उसका क्या कारण हो सकता है, मुख्य मुख्य क्या कारण होते हैं और उसकी कौन सी मुख्य मुख्य दवाएँ हैं दोस्तों, तो आज हम इसी के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। तो दोस्तों अंत तक बने रहिएगा। आइए बात करते हैं calf muscle pain के बारे में।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों काफ मसल में जब पेन होता है तो उसका एक बड़ा कारण क्या होता है कि एक तो कभी-कभी क्या होता है कि सोडियम क्लोराइड या सोडियम पोटेशियम इन तरह की जो है जो एलिमेंट्स होते हैं शरीर में, कभी-कभी इसकी कमी हो जाती है, कैल्शियम की कमी हो जाती है, तो उसकी वजह से भी होता है पैरों में दर्द। आपने देखा होगा कि, अ, क्रैम्पिंग पेन होता है काफ मसल्स में। तो क्रैम्पिंग पेन का कारण क्या होता है कभी-कभी कि क्रैम्प जैसा पड़ जाता है, जैसा लग रहा है कि मरोड़ जैसा हो रहा हो, ठीक है, तो वो कंडीशन कभी-कभी डेवलप हो जाती है जबकि डायरिया वगैरह हो जाती है, है ना, तो आप देखेंगे कि ऐंठन जैसा दर्द होने लगता है। तो डायरिया में क्या होता है, बेसिकली जो शरीर से सोडियम क्लोराइड या और जो तत्व होते हैं वो धीरे-धीरे शरीर से निकलते रहते हैं लैट्रिन और बाथरूम के माध्यम से या उल्टी के माध्यम से, तो उस और वो कमी होने के कारण क्रैम्पिंग पेन होता है, ठीक है, तो एक बड़ा कारण ये होता है। दोस्तों दूसरा कारण क्या होता है कि जब भी आप लंबे समय तक चल लेते हैं, आपने लंबी अगर यात्रा कर लिया, काफ़ी लंबा आपने काम कर लिया, तो क्या होता है कि उसके अंदर में एक होता है लैक्टिक एसिड, जो हमारी सेल्स होती हैं उसके अंदर कोशिकाओं में लैक्टिक एसिड होता है, और जब हम लगातार काम करते हैं तो क्या होता है कि लैक्टिक एसिड का जमाव हो जाता है, ठीक है। मतलब ये कि जब हम काम करते हैं, फिजिकल वर्क करते हैं, तो जो ग्लूकोज होता है और इसके साथ में कुछ और चीज़ मिल करके लैक्टिक एसिड एक बाई प्रोडक्ट के रूप में बनता है जब भी हम फिजिकल वर्क करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि अब वो सिर्फ वहीं पे नहीं बल्कि आपके जो ये मसल्स होती है जहाँ पे बॉडी में जितनी भी कोशिकाएं होती हैं, जब हम ज़्यादा फिजिकल वर्क करते हैं तो ये लैक्टिक एसिड बनना शुरू हो जाता है। तो जब हम फिजिकल वर्क ज़्यादा करते हैं तो क्या होता है कि लैक्टिक एसिड बनना शुरू हो जाता है, और लैक्टिक एसिड जहाँ पे ज़्यादा इकट्ठा होता है वहाँ पे पेन यानी दर्द होना शुरू हो जाता है। दोस्तों जब हम काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो देखिए कितना दर्द होता है, मन करता है कि बस चुपचाप बैठ जाए। तो उस कंडीशन में आपने सिर्फ रेस्ट करना है। रेस्ट करने से क्या होता है कि जो लैक्टिक एसिड बना हुआ होता है वह वापस फिर से कन्वर्ट हो जाता है अपने प्रीवियस कंडीशन में, तो जो इकट्ठा था वह वापस डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो क्या होता है कि आप फिर से वापस एक नॉर्मल कंडीशन में आ जाते हैं। तो दूसरा कारण ये होता है कि लैक्टिक एसिड जमा होने के कारण में। तीसरा कारण कभी-कभी होता है कि मस्कुलर क्रैम्पिंग होती है, जिसमें कभी-कभी इन्वॉल्वमेंट होता है नर्व्स का भी इन्वॉल्वमेंट होता है जिसके कारण ये चीज़ें हो सकती हैं। इसके अलावा जो चीज़ मैंने आपको बताई कि ये सारे कारण, ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं जिससे ये क्रैम्प का जो दर्द है ये हम कम कर सकते हैं। कभी कभी देखता आपने देखा होगा कि रातों में सोने के टाइम में क्रैम्पिंग पेन होता है। तो क्रैम्पिंग पेन की दोस्तों कई सारी दवाएं हैं, जिसमें एक बहुत बेस्ट दवा होती है जिसको बोलते हैं Cuprum met. Cuprum met one of the best cramping pain की दवा होती है दोस्तों। स्पेशली ऐसी कंडीशन में जबकि डायरिया की कंडीशन हो या फिर रात में सोने के वक्त में क्रैम्पिंग पेन हो, ठीक है, तो ये बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा दोस्तों एक दूसरी दवा है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स में भी मरोड़ जैसा दर्द होता है, पेशेंट चलता फिरता रहता है तो आराम रहता है, जैसे लेटता है, रात में लेटता है या दिन में आराम करता है तो उसको तकलीफ़ बढ़ जाती है। तो वैसी कंडीशन के लिए रस्टॉक्स बहुत अच्छी दवा है दोस्तों। इसके अलावा जो रस्टॉक्स के बेसिक सिम्टम होते हैं वो भी आप ध्यान से देख लीजिएगा। एक दवा है दोस्तों कोलोसिंथ। कभी अगर गैस के कारण अगर क्रैम्पिंग पेन हो या जो पैर के पीछे का भाग होता है जिसको हम लोग बोलते हैं काफ मसल्स, है ना, या पिंडली जिसको बोलते हैं, तो उसमें अगर दर्द होता है तो कोलोसिंथ 200 पावर की बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। एक दवा होती है अमोनियम म्यूर। अमोनियम म्यूर भी बहुत अच्छा काम करती है क्रैम्पिंग पेन में पैरों के दोस्तों। तो दोस्तों ये कुछ दवाएं हैं जो कि बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा भी बहुत सारी दवाएं हैं, ठीक है, तो लेकिन जो मुख्य मुख्य दवाएं हैं उसके बारे में मैंने आपसे चर्चा किया। और ये दवाएं दोस्तों जब भी क्रैम्पिंग पेन होता है तो वहाँ पे बहुत अच्छा वर्क करती हैं, आराम देती हैं। तो दोस्तों ये चारों दवाएं बहुत अच्छा काम करती हैं जब भी क्रैम्पिंग पेन होता है तो। तो आप अगर इन दवाओं का इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि क्रैम्पिंग पेन में बहुत जल्दी आराम हो जाता है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हुई। जानकारी अच्छी लगी तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बिल्कुल दबाइएगा ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।